हेलो फ्रेंड्स मैं अनामिका मेरे किचिन में आप सभी का श्वागत है आज मैं कुंबर रायता की रेश्पी लेकर आए हूँ फ्रेंड्स इसे हम गर्मी का कूलर कर सकते हैं गर्मियों में बिना रायते का खाना तो अधूरा ही लगता है तो हम ठंधा ठंधा कूल-कूल कुं की रेश्पी आपको बसंदा है तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए शब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूले तो चलिए हम कुंबर रायता बनाना शुरू करते हैं कुंबर रायता बनाने के लिए हमने जो इंग्रीडियंच लिया है वो है एक बड़ी साइब को हमने पील करके ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है एक हडी मिर्च को हम बारीक-बारीक काट लिये हैं कुछ मिंट लीफ हम डालेंगे पादमी से हम काटेंगे एक कटोड़ी हमने ताजी दही लिया है थोड़ा सा धनिया पद्दा, एक उनियन को हमने बारीक बारीक काट लिया है, लाल मीर्ज पॉडर डालेंगे, ब्लैक पेपर, काला नमद, जीरा पॉडर और सफेद नमद, तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं, सबसे पहले हमें एक बॉल देंगे और उसमें हम दही को डाल देंगे, अब भ्यान से वेखिए, एक घर की बनी दही है, एकदम फ्रेज दही है, अब हम एक बीज की मदब से इसे अच्छे से बीट करेंगे, जब तक ये श्मूथ नहों हो जाए, अच्छे से बीट कर लेंगे दही अपने अच्छे से मिक्स हो चुकी है, दही को हमने अच्छे से फ्हेंट लिया है, मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूं, अब इसमें हम डालेंगे ग्रेट किया हुआ ककुमबर, तो एक दम ताजा ककुमबर है, जिसे हमने पील करके ग्रेट किया, और हम इसमें डा अब हम इसमें आधा प्याल डाल देंगे, साथ में हम थोड़ा सा हरी धनिया पत्ता डालेंगे, हरी मिर्स, और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, तो हमने ककुंबर, ओनियान, नियां पत्ता सबको मिक्स कर लिया है, अब हम इसमें डालेंगे नमक, तो हम आधा चमच सफेद नमक डालेंगे, आधा चमच ब्लैक नमक डालेंगे, ब्लैक नमक के बीना रायता अधूरा लगता है, आधा चमच हम ब्लैक पेपर डालेंगे, जिसे हमने दरदरा कूट लिया है, आधा चमच जीरा पॉडर, जिसे हमने भून के पीच दिया है, आधा चम्मच रेवचिली पौडर डालेंगे अब हम इसे एक बार अच्छे से मीक्स कर लेंगे आप देख सकते हैं कितना शुंदर कलर अपनी रायते का आ रहा है और दही के साथ ये कैसे एक तम चिपका चिपका देख रहा है तो हमने शारे मशाले को अच्छे से मीक्स कर लिया है अब हमने जो पुदीना पत्ता लिया था उसे हम हाँ से ही तोड़ के डालेंगे क्योंकि कटा हुआ पुदीने का पत्ता का टेष्ट अलग आता है तो हम इसे तोड़ के ही यूज करते हैं आप चाहें तो बाड़ी एक बाड़ी काट सकते हैं, तो हमने इसे छोटे छोटे टुक्रे में तोड़ लिया और इसे हम मिक्स कर लेंगे, ककुमबर को काकड़ी, खीरा और धिल नामों से जाना जाता है, तो ककुमबर रायता बन कर तयार है, अब हम इसे सर्व करेंगे, हमने रायते को सर्व कर लिया है, अब हम थोड़ा सा एरेट चिली से इसे गार्णिस करेंगे, थोड़ा सा हम उपर से काला नमक डालेंगे, और थोड़ा सा हम धनिया पत्ता डालेंगे, फाइनली अपनी रायता बन कर तयार है, गर्मी में खाना रायते मीना तो अधूरा ही लगता है, तो फ्रेंड्स इस रायते को आप ज़रो ट्राई कीजिए, अगर आज की मेरी ये रायते की रेष्टी आपको पसंद आए, तो मेरे जैनल को लाइक केजिए, कीजिए, शेयर कीजिए और कमिट करना मत भूलिए, धन्यवाद